जय गुरु जी शुक्राना गुरु जी अनंतम शुक्राना मेरे मालिक। संगत जी, आज फिर बिठा लिया गुरु जी ने पकड़कर, बोले, चल, आज कुछ पुराने सत्संग लिखकर शेयर कर। गुरु जी का सत्संग शेयर कर रही हूँ कि गुरु जी जब अपने टाइम में मंदिर में बैठे, बैठते थे, अंपायर स्टेट में या बड़े मंदिर में जहाँ भी बैठते थे, उन दिनों बहुत सारे वीआईपीज आते थे, मिनिस्टर्स आते थे। तब गुरुजी के पास उन दिनों एक आंटी आई। उन्होंने गुरुजी का बहुत नाम सुन रखा था। गुरुजी तो हाथ लगाते ही बीमारी को छूमंतर कर देते हैं, गुरुजी ब्लेसिंग देते हैं। बहुत डरती डरती वह आंटी अपने कपड़ों से पूरे शरीर को ढके हुए मंदिर में आकर गुरुजी को माथा टेक कर सबसे पीछे जाकर बैठ गई। अब गुरुजी तो अंतर्यामी हैं, सब उन्होंने ही तो डिसाइड किया होता है कब बुलाना है, किसे बुलाना है, कैसे उसका वक्त आएगा और किसके थ्रू बुलाना है और उस संगत, किस संगत के द्वारा किसे क्या मैसेज देना है, सब गुरुजी जानते हैं। हमारी आपकी तो कोई औकात ही नहीं कि गुरुजी के बारे में हम कुछ बोल पाएँ, उनकी महिमा गा पाएँ। ये भी गुरुजी गवाते हैं, गुरुजी ही सत्संग शेयर करवाते हैं, गुरुजी ने ही सेवा लगा रखी होती है। कईयों के कईयों के कर्म कटवाने का जरिया ही सत्संग शेयर करने से होता है। गुरुजी मुझे अक्सर कहते हैं, तेरे कर्म तभी कटेंगे जब तू ज़्यादा से ज़्यादा सत्संग शेयर करेगी। तो वह आंटी माथा टेकने के बाद सबसे पीछे जाकर बैठ गई। अब गुरुजी की नज़रों से छुपते हुए दूर से ही मालिक को निहारती रही। क्या सौम्य चेहरा, अलौकिक रूप, गुरुजी को हाथ लगा दो तो मैले हो जाएं। आंखों से प्रेम की बरसात हर संगत पर कर रहे थे गुरुजी। वो तो जानी जान है। सेवादार अंकल को भेजकर उन आंटी को आगे बुलवाया। वह बोली, नहीं नहीं, मैं यहीं ठीक हूँ। अंकल बोले, आंटी हुक्म है गुरुजी का, आप आइए, गुरु महाराज ने आपको बुलाया है। बड़ी किस्मत वाली हो जो गुरुजी ने खुद बुलवा कर भेजा है, चलो जल्दी। वह डरती डरती अंकल के साथ चल दी। जाते ही गुरुजी के चरणों में बैठ के रोने लगी, जार जार रोने लगी। गुरुजी एक हाथ से बाकी की संगतों को कड़ा प्रसाद दे रहे थे, चुपचाप बिना बोले, और सब संगत को ब्लेस कर रहे थे। और दूसरी तरफ उन आंटी, सॉरी संगत जी, और दूसरी तरफ उन आंटी को बोले, आंटी मेरे पाँव दुख रहे हैं, जरा दबा दो। उन आंटी को काटो तो खून नहीं। वह बोली, नहीं नहीं गुरुजी, मैं कैसे, मैं तो इस लायक ही नहीं हूँ। गुरुजी बोले, डर ना, मैनू सब पता है, तू दबा जल्दी कर।
उन आंटी ने डरते डरते अपने दुपट्टे में से हाथ को बाहर निकाला और उस हाथ में उसके संगत जी कोड़ था। उंगलियाँ आधी अधूरी कटी हुई, जो सेवादार संगत सब खड़े थे, हैरान हो गए। गुरुजी ये क्या कर रहे हैं? वे आंटी बोली, नहीं गुरुजी, मेरे हाथ इस लायक नहीं है, आपके इतने कोमल चरण मेरी इस छूत की बीमारी से तो खराब हो जाएँगे, प्लीज़ आप छोड़ दीजिए मुझे। गुरुजी बोले गुस्से नाल, और क्यों नहीं कर दे गुरुआं नाल, जो कह रहे हैं कर। रोते रोते अपने कांपते हाथों से उन आंटी ने गुरुजी के कोमल चरण दबाने शुरू किए। संगत जी, ये तरीका होता है गुरुजी का ब्लेस करने का, किसको कैसे ब्लेस करना है। हमारे गुरुजी तो इतने प्यारे हैं कि उन्होंने दुनिया के सारे कष्ट अपने टाइम में भी अपने ऊपर ले लिए थे। उन्हें कभी घिन नहीं आती थी, कभी किससे उन्होंने वैर नहीं किया। ऐसी ऐसी बीमारियों को अपने हाथों से छूकर, गले से लगाकर, अपने को छुआकर ठीक कर देते थे पल भर में। दस पंद्रह मिनट के बाद बोले, जा लंगर छक के आ। अब उस आंटी ने डरते डरते जाकर लंगर किया और आज्ञा लेकर घर जाने लगी। गुरुजी ने कहा, ऐश कर कल्याण कीता। उसी दिन उसी रात गुरुजी ने उसे सपने में आकर विजन दिया कि मैंने तुझे और तेरे पूरे कुल को तार दिया। संगत जी, गुरुजी ने कहा, आंदी रही ते संगत नू लियांदी रही, जा तैनू ब्लेस कीता। और वह आंटी दो तीन बार आई और उसका पूरा का पूरा कोढ़ खत्म हो गया और उसके आगे बच्चे और सबका कोढ़ खत्म हो गया। कैसे गुरुजी ने ब्लेस किया और उस आंटी ने कभी भी मंदिर आना नहीं छोड़ा। संगत जी, ये तो गुरुजी की बातें हैं, गुरुजी की लीला है, वही जाने। पर मुझे उसी वक्त गुरुजी ने अपनी सेवा और सत्संग याद दिलाए। गुरुजी ने पिछले साल कुष्ठ आश्रम में सत्संग करवाया था। कैसे करवाया था, विजन में कैसे अमृत वेले में मुझे कुष्ठाश्रम का सत्संग का हुक्म दिया। एक हजार संगत आई उस दिन। कुष्ठाश्रम के पूरे के पूरे लोग सारे शिव मंदिर में हमने गद्दी लगाई, उन्हीं से जोत जगवाई, उन्हीं से भोग लगवाया। संगत जी, जब भी कुछ ऐसा होता है ना, तब हमें समझ में नहीं आता कि मालिक क्यों ऐसी लीला करवा रहे हैं, क्यों ऐसे हमसे सेवा ले रहे हैं। बस उस वक्त हमारे मन में सेवा का भाव होता है। हमें लगता है कि इतनी बड़ी सेवा के हमें अगर काबिल समझा है तो जब गुरुजी किसी से भेदभाव नहीं करते तो हम कैसे कर सकते हैं। तो गुरुजी ने वो सेवा ली और हमारे सारे सेवादारों को बहुत ब्लेस किया। सत्संग शेयर करते करते अचानक मुझे गुरुजी अपने बचपन में ले गए। संगत जी, ये बहुत मेरा एक सच्चा वाक्या है, सत्संग कह लेंगे आज इसे, कि जब मैं छोटी थी तो मेरी एक सहेली थी मुस्लिम, हाजरा नाम था उसका। वह कोड़ियों के मोहल्ले में रहती थी और उसको भी हाथ पांव में कोढ़ था।
वो जब भी घर से खाना लेके आती, मुझे पता नहीं क्या हो जाता, मैं उसके टिफ़िन में से खाना निकाल कर खाना शुरू कर देती। तो जो मेरी बाकी की सहेलियाँ थी, वह सब बोलती कि इसको तो बिल्कुल शर्म नहीं आती है, ये तो बड़ी भूखी है, उसके प्लेट में से खाना खाती है, इसे कोड़ हो जाएगा देखना। मैं हंस देती, क्योंकि हमारा जो भोला भाव होता है ना, बचपन होता है, हमें नहीं समझ आती कौन किसको क्या बीमारी है और इससे हमारी कोई नुकसान होगा या नहीं होगा, क्योंकि गुरुजी उस भाव को ही तो ब्लेस करते हैं। छुट्टी के बाद मैं उसके घर जाती, उसकी मम्मी के हाथ का बना गरम गरम खाना खाती, तब बहुत लोग बातें बनाते कि इसके साथ तो हम बैठेंगे ही नहीं, इसे कोड़ हो जाएगा। अब मैं तो बिन माँ बाप की बच्ची थी, मुझे जहाँ प्यार मिलता था मैं वहीं पहुँच जाती थी। मुझे इस अच्छे बुरे की, भले बुरे की कोई समझ ही नहीं थी, कौन स्वीपर है, कौन मेड है, किसको कोड़ है, किसे क्या बीमारी है। इवन मैं हमारे पड़ोस में, आप बिलीव नहीं करोगे, हिजड़े रहते थे, हिजड़ों के गुरु रहते थे। मैं उनके घर भी चली जाती थी, वहाँ जाके भी मैं उनके साथ बातें करती, खाना खाती, उनकी कहानियाँ सुनती, उनको अपने वाहिगुरु जी की कहानियाँ सुनाती। बड़े खुश होते थे और वह मुझे बड़ा प्यार करते थे। पर मेरे जो जिन जो रिलेटिव थे और जो मेरे फ्रेंड्स थे, वो मुझसे बहुत बुरे तरीके से बिहेव करते थे कि इसे तो ज़रूर एक दिन बीमारी हो जाएगी। तो संगत जी, क्या हुआ कि कुछ टाइम के बाद उस लड़की का एक्सीडेंट हो गया बहुत बुरे तरीके से। तो वह बेड पे हो गई एक दो साल के लिए, उसके पाँव ख़राब हो गए और उसने स्कूल में आना बंद कर दिया। अब मेरा भी धीरे धीरे उनके यहाँ जाना कम हो गया, बात आई गई हो गई, याद आती थी उसकी, पर धीरे धीरे मैं जाना कम हो गई। अब मेरे पाँव में एक्जिमा हो गया बहुत बुरे तरीके से, पाँव की उंगलियों में, कुछ टाइम के बाद, एक साल के बाद। अब सबको मौका मिल गया, सब बोलने लगे, देखा ये तो होना ही था, अब इसको भी हो गई छूत की बीमारी, अब इसके पूरी बॉडी में फैल जाएगी। पर गुरु नानक देव जी की इतनी कृपा थी उस टाइम पे, क्योंकि वो मेरे आज जो गुरु जी हैं ना, वो गुरु जी ही हैं, वाहिगुरु जी और गुरु जी एक ही हैं, जिन्होंने मुझे थाम रखा था। शिव जी की मैं भक्त थी, शिव जी के व्रत रखती थी बहुत सारे। तो गुरु जी तो कहीं ना कहीं हमारी सोल के अंदर ही थे, पहले से ही कनेक्ट थे, सुरक्षा करते रहे। दो तीन महीने के बाद मेरा वो एक्जिमा ठीक हो गया, मेरा पाँव बिल्कुल ठीक हो गया। संगत जी, मुझे अपने पैरों से बहुत प्यार था, मैं अपने पाँव का अपने चेहरे से ज़्यादा ध्यान रखती थी। तो मेरा बड़ा दिल दुखता था कि ये क्या हो गया मुझे। तो मैं बड़ी अरदास करती थी कि मेरी ये प्रॉब्लम मेरे पैरों से ठीक कर दो बस आप, कैसे भी करके भगवान से मैं कहती थी।
तो मैं बिल्कुल ठीक हो गई संगत जी। तो अब आ ये सत्संग जब मैंने सुना कोड़ वाला कि गुरुजी ने उससे अपने पाँव दबाए, तब मुझे एकदम ध्यान आया कि ये हमारे गुरुजी ने सेवा हमारी लिखी होती है। जब तक हम वो सेवा नहीं करते ना, गुरुजी कोई ना कोई प्रारब्ध के हमारे का कर्म कटवाने के लिए ना हमें उस सेवा में भेजते रहते हैं, भेजते रहते हैं, बार बार भेजेंगे वो आपकी जब तक वो सेवा नहीं पूरी हो जाएगी। हो सकता है उस समय मैं उस लड़की की सेवा ना कर पाई, बचपन था, नहीं समझ आई। गुरुजी ने बड़े होके मुझे कुष्ठ आश्रम में सत्संग की सेवा के लिए भेजा और उनके ही घर की चाय पिलवाई दोबारा से जाकर। तो गुरुजी कहीं ना कहीं वो सेवा हमसे ले लेते हैं। मालिक की मर्जी है, जैसे सेवा लेते रहें, जहाँ लेते रहें, हम तो हमेशा टेस्ट और सेवा देने को तैयार बैठे हैं। तो गुरुजी आप ऐसे ही अपनी सेवा में लगाए रखना। मेरी तो हर श्वास आपकी है, रोम रोम में आप समाये हैं। एक एक सांस जो लेती हूँ वो सब आपकी देन है गुरुजी। मरते दम तक मैं सेवा करती रहूँ। और आपको ये भजन सुनाती हूँ। ना एक पल मैनू तू विसरे, ना एक पल तैनू मैं विसरां। किरपा तेरी ऐ बनी रवे, किरपा तेरी ऐ बनी रवे, मेरे ऊपर बस इसी तरह। ना एक पल मैनू तू विसरे, ना एक पल तैनू मैं विसरां। और गुरुजी बस ये पूरा गुरु परिवार ही आपके भरोसे है। इन सब की सेवा आप कर ही रहे हैं, जन्मों जन्मों से कर रहे हैं, इनके दुख काट रहे हैं और हमारे भी काटते चले जा रहे हैं। अभी भी दुख ख़त्म नहीं होते किसी के कभी भी संगत जी, पर गुरु जी बैठे हैं ना, तो हम गुरु जी से सब मिलकर इस गुरु परिवार के लिए, सिर्फ अपने परिवार के लिए नहीं, मैं हमेशा गुरु परिवार के लिए, सबके लिए अरदास करती हूँ। जब भी मैं कुछ जाप करती हूँ, जब भी कोई भी मंत्र जाप करती हूँ, एक घंटा, दो घंटा, पाँच घंटा, मन में एक ही भाव होता है, गुरु जी ये आपको अर्पण, सृष्टि को अर्पण, सृष्टिकर्ता को अर्पण है। जब जी चाहे आप जिस इसका फल किसे भी दे सकते हैं। जब मुझे ज़रूरत होगी तो मुझे आप बिन बोले दे देंगे, मुझे पता है। तो गुरु जी, गुरु जी तेरे भरोसे मेरा परिवार है। गुरु जी तेरे भरोसे मेरा परिवार है। तू ही इस नाम का माझी, तू ही पतवार है। गुरु जी तेरे भरोसे मेरा परिवार है। मैंने अब छोड़ी चिंता, तेरा जो साथ पाया।
तुझको जब भी पुकारा, अपने ही पास पाया। पूरा परिवार ये मेरा, तेरा कर्जदार है। संगत जी, आज बेबी बहुत रो रहा है, आवाज़ आ रही है, डिस्टर्ब हो रहे हैं, फिर अगली बार सत्संग शेयर करूँगी। जय गुरु जी। जय गुरु जी, शुक्राना गुरु जी, अनंतम।